Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, ऑल इंडिया second राउंड के लिए choice filling स्टार्ट हो चुकी है। ट्वेंटी फर्स्ट फरवरी इसकी लास्ट डेट है। हर एक स्टूडेंट के साथ यही प्रॉब्लम आ रही है कि आखिर चॉइस फिल किस सीरियल में करें ताकि हमारे को बेस्ट कॉलेज मिल सके। वैसे तो चॉइस फिल आपकी रैंक के अकॉर्डिंग करनी होगी, बट मैं आपको यहाँ पर जनरली कुछ टिप्स दूँगा, इनको ध्यान में रखकर आप चॉइस फिल करें। तो इसमें सबसे पहले है टॉप से लो के क्रम में चॉइस फिल करें। मैं आपको आज तक सभी वीडियो में यही बताते आया हूँ कि आप हमेशा टॉप कॉलेजेज पहले फिल करें और लो कॉलेज उससे नीचे फिल करें। अब कहाँ से देखें कि कौन सा टॉप कॉलेज है और कौन सा लो कॉलेज है। तो अभी आपके पास first round का रिजल्ट अवेलेबल है। इसमें जो आपकी ऑल इंडिया रैंक है उसके ऊपर से सारे कॉलेज आपके लिए टॉप कॉलेज हैं। इनको आप इनके अलॉटमेंट ऑर्डर में फिल कर सकते हैं। अलॉटमेंट का मतलब पहले जिस बच्चे को पहले कॉलेज मिला है वो टॉप है, उससे नीचे दूसरा कॉलेज, तीसरा कॉलेज, इस प्रकार से टॉप का, टॉप से लो का क्रम। आप इनको एक पेपर पर नोट कर लें और फिर ऊपर से नीचे तक फिल कर दें। आपके मार्क्स चाहे कितने भी हो, फिर भी आपको आपके टॉप कॉलेज से स्टार्ट करना है। मान लो आपके मार्क्स 610 है, आप जनरल कैटेगरी के हैं, फिर भी आपको एम्स दिल्ली से स्टार्ट करना है। हम ये तो जानते हैं कि हमारे मार्क्स पर एम्स दिल्ली जो नहीं मिलेगा, ये 100% क्या 500% कंफर्म है, बट इस मैनर से हमारे को अच्छे कॉलेज मिल सकते हैं। हमारे से कोई कॉलेज छूटेगा नहीं अगर इस मैनर में हम फिल करेंगे तो। मतलब यह है कि मान लो कोई कॉलेज ऐसा हो जिसको हम ये सोचकर छोड़ दें कि ये हमारे को नहीं मिलेगा और क्या मालूम वो उसकी कट ऑफ डाउन ही चली जाए, तो हमने कोई टॉप कॉलेज छोड़ना ही नहीं है, तो फिर हमें अच्छा कॉलेज मिलेगा ही मिलेगा हमारे को। तो आपको टॉप से लो के क्रम में कॉलेज फिल करना है। नेक्स्ट आपने ध्यान रखना है ट्यूशन fees का। ट्यूशन fees को ध्यान में रखकर कॉलेज फिल करनी है। ये भी सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्योंकि काफी कॉलेजेज ऐसी हैं जिनकी fees काफी ज्यादा हाई है। जैसे उत्तराखंड की 4 लाख तकरीबन fees है उनकी, एक कॉलेज की चार लाख छब्बीस हजार पाँच सौ रुपीज है।
एम जी मैम वर्धा की तीन लाख सोलह हज़ार पाँच सौ पचास है, अगरतला की three lakh seventy eight thousand three hundred fifty rupees है, हरियाणा में टेन लाख का बॉन्ड है, महाराष्ट्र एमपी की fees भी एक लाख से ज़्यादा है। तो इन सब बातों को ध्यान में रखते हुए आपको कॉलेज फिल करना है, क्योंकि उत्तराखंड के भी कॉलेज अच्छे हैं, मगर हर एक स्टूडेंट इतनी fees अफोर्ड नहीं कर पाते हैं। हरियाणा के बी डी शर्मा, कल्पना चावला जैसे अच्छे कॉलेज हैं, मगर बॉन्ड की कंडीशन पूरी नहीं कर सकते सभी स्टूडेंट। तो अगर कोई स्टूडेंट बॉन्ड की कंडीशन पूरी कर पाता है, हाई fees दे पाता है, तो मैं सोचता हूं कि ये अच्छे कॉलेज उनको करने चाहिए, ये अच्छे कॉलेज उनको फिल करने चाहिए। नेक्स्ट है कनेक्टिविटी। कॉलेज चूज करते समय आपको इसका भी ध्यान रखना है, आपके होम टाउन से कॉलेज की कनेक्टिविटी कैसी है, ट्रांसपोर्ट के अकॉर्डिंग कौन सा कॉलेज बेस्ट रहेगा। अगर गर्ल्स कैंडिडेट हैं तो अपने स्टेट को प्रेफर करें, अपने नज़दीक के स्टेट को प्रेफर करें, अगर अपने स्टेट में नहीं मिल रही है तो। तो इन बातों का आपको ध्यान रखना है, कनेक्टिविटी का खास ख्याल रखना है। नेक्स्ट पॉइंट है लोकेशन ऑफ medical college. जितनी ज़्यादा बड़ी सिटी होगी उसका कॉलेज पहले फिल करें, क्योंकि उनमें हॉस्पिटल फैसिलिटी अच्छी होगी, हॉस्पिटल का पेशेंट फ्लो अच्छा होगा, हॉस्पिटल अच्छा होगा, अच्छा बेडेड हॉस्पिटल होगा। तो इन बातों को ध्यान में भी रखकर आपने चॉइस फिल करनी है। नेक्स्ट पॉइंट है पीजी और बॉन्ड। जिस स्टेट में जितनी ज़्यादा पीजी की सीटें हैं उनको पहले प्रिफेर करें, और कुछ स्टेट में बॉन्ड का भी आपको ख्याल रखना है, जैसे आसाम जैसे स्टेट में फाइव इयर्स का बॉन्ड है, तो ऐसे स्टेट को उस कंडीशन में फिल करें जब आपके मार्क्स लो हैं, तो आपने बॉन्ड का भी ख्याल रखना है और पीजी सीट्स का भी ख्याल रखना है। अब मैं आपको ध्यान रखने वाली कुछ कॉमन बातें बता देता हूं। तो सबसे पहले पॉइंट ये है कि चॉइस फिल करने के बाद ये इंश्योर कर लें कि आपने सभी mbbs की सीटें फिल की हैं। अगर आप mbbs में ही admission लेना चाहते हैं, bds या फिर बीएससी नर्सिंग में admission नहीं लेना चाहते हैं, तो फिल करने के बाद में ये जरूर इंश्योर करें, क्योंकि मैंने बहुत बार देखा है first round में भी काफ़ी बार बच्चों से ऐसी गलती हुई है कि वो mbbs की जगह bds की seat फिल कर देते हैं, और first round तो फ्री एग्जिट था इसलिए उसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं हुई थी, लेकिन अभी आपके साथ ऐसी प्रॉब्लम हो सकती है। तो आप ये ध्यान रखें कि आपने जो seat फिल की है वो mbbs की की है, अगर आप mbbs ही लेना चाहते हैं तो। दूसरी बात यह है कि हाई मेरिट वाले स्टेट जैसे राजस्थान, बिहार, हरियाणा, इन स्टेट वाले कैंडिडेट ऑल इंडिया को प्रेफरेंस दें, ऑल इंडिया से वो seat लें, चाहे वो किसी भी रैंक के हो, क्योंकि अपने स्टेट से बेहतर उनको अदर स्टेट में seat मिलेगी। क्योंकि पिछली बार भी ऐसा हुआ था, काफ़ी स्टूडेंट को इसका खामियाजा भुगतना पड़ा था। तीसरी बात यह है कि second राउंड के रूल्स को ध्यान में रखकर ही आप चॉइस फिल करें। कहीं ऐसा ना हो कि आपकी सिक्योरिटी मनी फॉरफिट हो जाए, आप जो ऐसा कॉलेज फिल कर दें जिसको आप लेना नहीं चाहते हैं। तो ये आपने खास ख्याल रखना है कि आपने वही कॉलेज second राउंड में फिल करना है जिस पर आपने ज्वाइन करना है, mbbs करना है, तो वो आप इसमें फिल करें। तो ये जनरल सी कुछ बातें थी जो मैंने आपको बताई हैं। चॉइस फिल करते समय आपको ध्यान में रखना है और आपने एक इसके लिए काफ़ी ज़्यादा वर्कआउट करना पड़ेगा आपको। वर्कआउट का मतलब आप एक पेज पर ये पूरी कॉलेज लिख लें, उसकी fees लिख लें, उसके बाद में कौन से क्रम में कॉलेज किस क्रम में फिल करना है, ये पूरा का पूरा वर्कआउट करने के बाद आप कॉलेज फिल करें। ऐसा नहीं कि जो कॉलेज आई सामने वो फिल कर दिया तो फिर आपके लिए बड़ी मुश्किल खड़ी हो जाएगी, क्योंकि आपको साढ़े चार साल तक mbbs करना है, एक साल इंटर्नशिप करनी है, साढ़े पाँच साल का जो टाइम है उस कॉलेज में व्यतीत करना है आपको, तो ये आपने ध्यान रखना है। तो ये नॉर्मली सी जानकारी थी कॉलेज के बारे में, चॉइस फिलिंग के बारे में। बाकी हम समय समय पर आपको बताते रहते हैं। कट ऑफ मैंने पहले बताई दी है, उसके अकॉर्डिंग आप प्लान कर सकते हैं कितनी कट ऑफ जा सकती है इसकी, second राउंड की कितनी जा सकती है, उसी के अकॉर्डिंग आप अपने स्टेट में seat लेना ले सकते हैं। जो स्टेट महाराष्ट्र है, जैसे आ, वेस्ट बंगाल है, ऐसे स्टेट के कैंडिडेट अपने स्टेट में seat लें तो वो बेस्ट है उनके लिए। तो मिलेंगे नई जानकारी के साथ नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।